किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में हम गेहूं की फसल में ह्यूमिक एसिड के प्रयोग और फ़ायदों के बारे में बात करेंगे। gehu me Hyumic Acid का प्रयोग किस प्रकार से करना चाहिए, इसका प्रयोग करने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, कितनी मात्रा लेनी चाहिए और हमें कौन सा ह्यूमिक एसिड गेहूं में प्रयोग करना चाहिए जिससे अच्छा रिजल्ट किसानों को मिले। किसान भाई इस वीडियो को पूरा देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को बढ़ चढ़कर लाइक करना ना भूलें। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, ह्यूमिक एसिड ये एक प्रकार का जैविक प्रोडक्ट है जो चट्टानों से निर्मित किया जाता है। इसमें ह्यूमिक एसिड, इसमें कई प्रकार के पोषक तत्वों का समावेश होता है। ह्यूमिक एसिड मुख्य रूप से पौधे की जड़ों का विकास करता है, नई नई जड़ों का निर्माण करता है, पौधे में पोषक तत्वों की पूर्ति करता है, जिससे फसल की ग्रोथ बेहतर तरीके से होती है, फसल हरी भरी बनी रहती है, पौधा पीला नहीं पड़ता है, नई से नई जड़ों का निर्माण होता है, जिससे फसल में फल फूलों में बढ़ोतरी होती है, फुटाव ज़्यादा आता है। अब बात करें कि हमें गेहूं की फसल में ह्यूमिक एसिड का प्रयोग कब करना चाहिए और कौन सा ह्यूमिक एसिड उपयोग में लाना चाहिए। किसान भाइयों, गेहूं की फसल में आप 40 दिन या 50 दिन से पहले पहले ह्यूमिक एसिड का प्रयोग कर ले, क्योंकि यही सही समय होता है फसल की ग्रोथ, बढ़वार, टेलरिंग, फुटाव का। अगर इसी समय पर आप ह्यूमिक एसिड का प्रयोग करेंगे तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। गेहूं में ज़्यादा से ज़्यादा कल्ले, ज़्यादा से ज़्यादा फुटाव आएगा, पैदावार अधिक होगी। मार्केट में आपको ह्यूमिक एसिड लिक्विड के रूप में भी मिल जाता है। आप स्प्रे के माध्यम से भी ह्यूमिक एसिड का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन आपको एक बात ध्यान रखना है कि ह्यूमिक एसिड का प्रयोग आपको फंगीसाइड या कीटनाशक के साथ नहीं करना है। अगर आप इनके साथ प्रयोग करेंगे तो उतना अधिक रिजल्ट आपको नहीं मिल पाएगा। स्प्रे के माध्यम से भी आप ह्यूमिक एसिड का प्रयोग कर सकते हैं, ड्रिप में भी दे सकते हैं। इसके अलावा दानेदार ह्यूमिक एसिड जो अट्ठानवे प्रतिशत आता है उसका प्रयोग भी आप कर सकते हैं, जड़ों के पास दे सकते हैं, यूरिया के साथ मिला सकते हैं, किसी भी अन्य ग्रोथ प्रमोटर के साथ मिला सकते हैं। काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। अगर आप जड़ों के पास ह्यूमिक एसिड दे रहे हैं तो ह्यूमिक एसिड अट्ठानवे प्रतिशत एक किलोग्राम से डेढ़ किलोग्राम प्रयोग कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। जड़ों के पास देने से फ़ायदा आपको लंबे समय तक मिलेगा। किसान भाइयों, ये जैविक खाद के रूप में काम करता है। अगर आप देखेंगे कि इसका प्रयोग करते ही हमें अच्छा रिजल्ट मिलना चाहिए तो ह्यूमिक एसिड का रिजल्ट धीरे-धीरे मिलता है। अगर गेहूं में पीलापन है, बढ़वार कम है, तो अगर आप स्प्रे के माध्यम से ह्यूमिक एसिड का प्रयोग करते हैं तो भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। गेहूं के अलावा लगभग सभी फसलों में ह्यूमिक एसिड का प्रयोग किया जाता है और सभी फसलों में इसके रिजल्ट काफ़ी अच्छे किसानों को मिलते हैं। किसान भाइयों, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि क्या आप भी गेहूं की फसल में ह्यूमिक एसिड का प्रयोग करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।